तो हेलो दोस्तों आपका अपने चैनल CMC Quiz में आपका स्वागत है तो दोस्तों आज हम आपको वैलिडेशन रूल बताने वाले हैं कि एक्सल के अंदर वैलिडेशन रूल कैसे लगाते हैं तो नई वीवर्स जल्दी से सस्क्राइब कर ले ताकि मिझे नई वीडियो से अब त तो दोस्तों वैलिडेशन एक तरह का क्या है पिक फ्रोम लेस्ट रूल्स टू लिमिट टाइप अफट डेटर एंटर इन रिने लिमिटेशन जो है वैलिडेशन रूल का क्या मतलब है कि एक तरह का लिमिट लिमिट हम सेट कर देते हैं कि इससे आगे या इससे पीछे उससे जढ़ा वाले नहीं थो इस तरह का मुण एप तो इसा क्या सकते हैं कि हम वण से तक ही वह इससे ज्यादा है जब्यूंशन और चल्ते हैं तो वैलिडेशन कैसे हैं वह आपको करके तिखते है दोस्तों इस में से भी कोशन आपके इfta कि घ्ञाम में आ सकता है तो चलते रहस दोस्तवाइबस को इस क्वाइब से वह शाया है वृ wow सबस्तों हम देंगे यह वी जो वहोता है इसलिए कोई वी में ऐसम वैली अ कर सकते हैं यहां पर लगाएंगे हम whole number अब whole number लगाएंगे दोस्तों between यहां पर between है not between equals to not equals to greater than less than greater than और equals to या less than या equals to तो दोस्तों जो भी आगर आपका question में आए उस हिसाब से यहां पर आप कर सकते हो लेकिन हम लगाएंगे between में तो between क्या होना चाहिए दोस्तों कि 0 minimum value जो एंटर हो इसमें 0 और maximum जो वो 10 हो तो दोस्तों यहां पर क्या होगा कि 0 और 10 के अलावा कोई भी value इस वाले column में नहीं लेगा तो input message में लिख देते हैं ताकि जो value एंटर करें उसको पता चल सके कि whole number enter तो यहां पर उनको पता चल जाएगा कि क्या number एंटर करना है अगर उससे ज्यादा को एंटर करता है तो उसको क्या करें कि उसके लिए क्या होगा कि यहां पर एक मैंसी error alert लिखा आजाएगा कि note exist तो यहां पर यह भी हमने लिख दिया है तो दोस्तों यह हम लगा दिया है validation rule serial number के उपर तो यहां पर देख सकते हो अगर मैं 0 डालता हूं तो यह ले लेता है वन भी डालता हूं तो ले लेता है 10 डालता हूं तो भी ले लेगा यह लेकिन अगर कोई बंदा 11 डालता है तो यह नहीं लेगा देख लोग दोस्तों यहां पर आ चुका है दोस्तों कि जो हमारा जो नेम हो वह क्या हो वन से लेके शिक्स करेक्टर हो नेम में उससे ज्यादा ना हो तो यहां पर हम वह वालीडेशन रूट लगाते हैं कि मिनिमम जो नंब करेक्टर हो वह वन हो और मैक्सिमम जो करेक्टर हो वह 600 अगर इससे ज्यादा कोई एंटर क यहां पर हमने लिख दिया दोस्तों इससे यह हमारा वैलिडेशन लग गया और इसको कर देते हैं ओके तो यहां पर देख सकते हैं दोस्तों लिखा वहा आ चुका है कि 126 character अब यहां पर हम अगर 106 character डालते हैं जैसे कि हम डालते हैं महेश तो यह महेश में कितने 6 character है तो यह ले लेगा लेकिन अगर हम महेश कुमार डालते हैं तो यह value को नहीं लेगा जैसे हम मैश कुमार डालते हैं यहां पर अब लिखते हैं कुमार अगर एंटर मारते हैं तो दोस्तों देख सकते हो यहां पर आगया only six कि only six character इसमें एंटर करें अगर उससे ज्यादा होगा तो यह value को नहीं लेगा तो simply इसी को कहते हैं हम validation rule तो दोस्तों यह name के उपर हो गय लगा कि इतने से इतने वाले बंदे ही या इस डेट से इस डेट तक ही entry होगी उसके बाद नहीं होगी तो यहीं दोस्तों यहां पर हम डेट में आचुके हैं और डेट सेलेक्ट कर लिया है और between यानिकी उचके बीच में ही अगर यहां पर हम डालते हैं कि यहां डालते हैं हमकी पांच तारिक से लेके और पांच तारिक पांचवा महीना और 2021 से लेके जो है यहां पर इकतिस तारिक पांचवा महीना इकतिस तारिक पांचवा महीना 2021 इसके अंदर अंदर ही जो है एंट्री होगी इसके बाद नहीं होगी तो यहां पर हम लिख देते हैं एंट्री आउट एंट्री आउट तो दोस्ते यहां पर हमने लिख दिया है एंट्री आउट और यहां पर जो है हमने date लिख दिया है यह हमारा validation rule लग गया कि 5 तारिक से लेकर 31 तारिक के बीच में ही entry होगी तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तो validation rule लग चुका है अगर हम 31 तारिक डालते हैं तो यह जो है value को ले लेगा लेकिन अगर 31 से जादा हुआ या पांस तारिक से कम हुआ तो यह value को नहीं लेगा है देखो दोस्तो 31 तारिक तुले लिया अगर हम यहाँ पर जो है एक तारिक छटा महीना 2021 डालते हैं तो एक मिएट यह देखो दोस्तो पहले बता दिया अगर हम एक तारिक छटा महीना 2021 डालते हैं तो भी यह value को नहीं लेगा यह बताएगा कि entry आउट हो चुकी है अगर हम दोस्तो पांस तारिक से कम भी डालते हैं तब भी नहीं लेगा यानि कि यहां अगर हम डालते हैं चार तारिक पांसमा महीना 2021 तब भी यह value को नहीं लेगा देख सकते हैं दोस्तों नहीं लिया इसने वैसे ही दोस्तों टाइम के उपर अगर कोई time हमें fix करना है कि इतने जो है time के बंदे ही यहां पे आए और इससे जादा अगर time हो जाए तो entry मना कर दी जाए तो यहां पर entry में हम time time लिख देंगे starting time हम लिखेंगे जैसे कि हमने लिख दिया एक बज़े अब एक बज़े के बंदे जो है एक बज़े से बंदे का entry सुरू हो जाएगा और entry कब खतम हो पांच बज़े जो है खतम हो जाए तो पांच बज़े दोस्तों यहां पर entry क्या होगी खतम हो जाएगी उससे पहले एक बज़े से पहले और एक बज़े के पांच बज़े के बाद कोई बंदा यहां पे enter नहीं हो पाएगा तो यह हमारा validation rule लग चुका है य यहां पे यह तो कोई बंदा आता है वह एंटर करना चाहता है तो वह कहते हैं क्ताइम डॉस्तोंन लग चुक पड़े ने अब दो लिस्ट अगर हमारे पॉस्त हमें बार-बार टाइप ना करना करना पड़े और हम validation रूल लगा के हमारा ये फाइदा हो जाएगा कि हमें वो चीज को बार-बार टाइप नहीं करना पड़ेगा एक बार हम सलेक्ट करके उस चीज को ढूल देंगे और यहां पर एंटर कर देंगे तो यहां पर लगाते दोस्तों लिस्ट वाला लिस्ट वाला वैलिडेशन रूल लगाते हैं तो वैलिडेशन में चलते हैं यहां पर आगे हम सेटिंग में सेटिंग में दोस्तों देख सकते हो एक जो है यहां पर लिस्ट का ओप्सन हमने ले लिया अब यहां पर दोस्तों कह रहा है सोर्स अब कहां पर आपका जो पहले से लिखा हुआ है उसको हम कर लिए एक पूरे को सिलक्ट करने का लिए टो यहां पर इसके ऊंदर कुछ एंटर करते हैं तो यहां पर हो जाएंगा उनTeln ECT कर लिए दोस्तों इसको कर देते हैं हम ओक देख सकते दोस्तों यहां और यहाँ पर आपको नेम को यहाँ पर देख सकते हों यह आपका होता है place for पमसे लोड दोश्वास के ऊपर देखते हैं को प्रीयम्द कर ले तो मैं लगा लिए और यैद लगा लिया टाइम लगा लिया और लेंद भी लगा लिया बच तो हमारा डैसी इंड मल और बच गेह dissoci तो कृस्टम है दोस्तों स्कास्टम मेWER आप जो है अपनी हिसाब से कुछ भी लगा सकते हो जैसे आपको फॉर्मूला लगाना चाहते हो तो वह लगा सकते हो मैं लगाता हूं दोस्तों यहां पे आपका decimal तो decimal में क्या है दोस्तों कि मैं चाहता हूं कि जो 5.25 से लेके 10 के बीच में जो orた lol लेकि और यहां पर दीच तो यहां पर देखते हैं तो यहां पर डालता हूं 2.6 तो वह जो है तब भी value को एंटर कर लेगा लेकिन अगर मैं 2.4 डालता हूँ तो यह value को क्या है value को नहीं लेगा तो देख सकते हैं दोस्तों पहले ही बता दिया है अगर मैं 2 value डालता हूँ तो भी यह value को नहीं लेगा तो यह था दोस्तों आपका validation आसा करता हूँ कि आप लोग समझ गए ह क्या होता है और वैलिडेशन रूल कैसे लगाते हैं एक्सल में तो थैंक्यू दोस्तों थैंक्यू फॉर वाचिंग एंड कीप सब्सक्राइब ताकि मेरे नई वीडियो से अब तक पहुंचते रहें